हेलो स्टूडेंट्स, मैं हूं अमित पारेख। एक बार फिर से आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। जिस तरीके से स्टूडेंट्स आप लोगों को पता है कि हम chapter number seven P block elements यहाँ पर पढ़ रहे हैं, इसे Group17 की हम बात कर रहे थे। आज हम बात करेंगे हाइड्रोजन क्लोराइड की, कि हाइड्रोजन क्लोराइड को यहाँ पर किस तरीके से बनाया जाएगा, इसकी प्रिपरेशन किस तरीके से की जाएगी, इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या होगी और इसके यूजेस क्या हैं, ये आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। इसी के साथ ही ग्रुप 18 के जो एलिमेंट्स जो हैं, इनकी अकरेंस, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टी और इनकी केमिकल प्रॉपर्टी जो है वो भी आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले चलते हैं हाइड्रो, हाइड्रोजन क्लोराइड कि हाइड्रोजन क्लोराइड क्या होता है। कि बच्चों मैं सबसे पहले आप लोग बता दूं कि हाइड्रोजन क्लोराइड जो है इसका फॉर्मूला जो होता है वो होता है HCl। क्या होता है बच्चों हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला? HCl होता है। <coughs> हाइड्रोजन क्लोराइड एक तो H plus ion से और एक Cl minus ion से मिलकर के बना हुआ रहता है। कि जब भी ये क्या होगा, इसका मॉलिक्यूल टूटता है तो H plus और Cl minus के अंदर ही ये हमेशा टूटता है। और हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, वापस से मैं बता देता हूँ कि HCl जो है वो हाइड्रोजन क्लोराइड का फॉर्मूला होता है। अब हम बात करेंगे कि इसको जो सबसे पहले डिस्कवर किया गया था वो किसने किया था और ये किसने बताया था कि इसके अंदर हाइड्रोजन और क्लोरीन जो है ये दोनों इसके अंदर मिले हुए रहते हैं। तो चलिए चलते हैं। जो ग्लेबर नाम के एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1648 के अंदर, ग्लेबर नाम के साइंटिस्ट थे, इन्होंने 1648 के अंदर जो कॉमन सॉल्ट जो था इसको हीटिंग की थी। इसको हीट करके क्या नाम से कंसंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड के साथ में इन्हों-, इन्होंने क्या किया था, इसकी रिएक्शन करवाई थी। और रिएक्शन करवाने के बाद में इनको क्या मिला था, इनको HCl की प्राप्ति यहाँ पर हुई थी, यहाँ पर इनका HCl बना था। तो हम कह सकते हैं कि ग्लेबर नाम के साइंटिस्ट ने सबसे पहले 1648 के अंदर क्या नाम से कॉमन सॉल्ट को H two S O four से रिएक्शन करवा करके उसको या उसके साथ में हीट करके क्या नाम से सबसे पहले हाइड्रोक्लोरिक एसिड का फॉर्मेशन किया था। वो जो डेवी नाम के एक साइंटिस्ट थे, कौन से थे बच्चों, डेवी नाम के एक साइंटिस्ट हैं, इन्होंने इनकी स्पेलिंग जो है मैं, मैं लिख देता हूँ D A V Y, Davy नाम के एक साइंटिस्ट है और इन्होंने एटीन, टेन के अंदर, 1810 के अंदर ये बताया था कि जो क्या नाम से आपके हाइड्रोजन और क्लोरीन जो है इन दोनों का कंपाउंड है आपका HCl। किसका कंपाउंड है, हाइड्रोजन और क्लोरीन का जो कंपाउंड होता है वो होता है HCl, यहाँ पर दिया हुआ इनका रहता है। आगे देखिए इसकी प्रिपरेशन की बात करते हैं कि क्या नाम से हम एक, अ, जो अपने लेबोरेटरी है उसके अंदर हम इसको किस, किस तरीके से बना सकते हैं, वो मेथड हम यहाँ पर आप लोगों को बता रहे हैं। It is prepared by heating 420, Kelvin. 420 kelvin पर सोडियम क्लोराइड, अ, की रिएक्शन जब हम किससे करवाते हैं, सल्फ्यूरिक एसिड से करवाते हैं। किसकी, सोडियम क्लोराइड की रिएक्शन जब हम सल्फ्यूरिक एसिड से करवाते हैं तो यहाँ पर अपने किसका फॉर्मेशन होता है, HCl का फॉर्मेशन होता है। तो देखिए बच्चों इसकी रिएक्शन हम लोग देख लेते हैं कि अपने यहाँ पर NaCl, NaCl जो है ये क्या होता है, सोडियम क्लोराइड होता है और ये यहाँ पर H two S O four आप लोगों को दिया हुआ है। अब ध्यान रखिएगा बच्चों कि H two S O four में दो हाइड्रोजन होते हैं और यहाँ से एक हाइड्रोजन एक Cl के साथ में यहाँ से बाहर निकलता है। किसके साथ में निकलता है? एक हाइड्रोजन जो है वो एक Cl के साथ में यहाँ से बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर HCl का फॉर्मेशन कर देगा और बाकी जो सोडियम जो है वो सीधा ही किसके ऊपर जुड़ जाएगा, यहाँ पर जाकर के HSO4 के साथ में यहाँ पर जुड़ता है और ये NaHSO4 का फॉर्मेशन करता है। इसी तरीके से वापस से ये NaHSO4 जो है ये NaCl के साथ में रिएक्शन करेगा और जब ये वापस से NaCl के साथ में रिएक्शन करेगा तो NaCl जो है Na प्लस और Cl माइनस में आपके टूटता है और यहाँ से टूटेगा तो यहाँ से एक हाइड्रोजन भी आपके लोगों के बाहर निकलेगा। ये हाइड्रोजन इस Cl के साथ में यहाँ से टूट करके HCl का यहाँ पर फॉर्मेशन करेगा और Na2SO4 का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाता है। किसका फॉर्मेशन, फॉर्मेशन हो जाता है बच्चों? यहाँ पर Na2SO4 का फॉर्मेशन यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट करते हैं इसकी प्रॉपर्टीज की बात करते हैं कि क्या नाम से हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है इसकी प्रॉपर्टीज क्या है। It is a colourless pungent smell gas. बच्चों ये क्या होती है कि जो HCl जो होता है ये कलरलेस गैस होती है, इसकी स्मेल जो होती है वो पंजेंट स्मेल होती है, मतलब वो तीखी गंध युक्त ये गैस होती है, बहुत तीखी तीखी सी इसकी स्मेल आती है, वो पंजेंट स्मेल कहलाती है। आगे चलते हैं, it is easily liquefied to a colourless liquid. और बच्चों HCl जो है ये इजीली बहुत, अ, सरलता से बहुत, अ, क्विकली हम क्या कर सकते हैं इसको, अ, एक कलरलेस लिक्विड के अंदर क्या कर सकते हैं इसको क्या करते हैं लिक्विफाइड कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं बच्चों हम इसे लिक्विफाइड कर सकते हैं। नेक्स्ट इसकी प्रॉपर्टी जो है वो है <coughs> इसका जो बॉइलिंग पॉइंट यहाँ पर आप लोगों को दिया हुआ है वो 189 केल्विन यहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट दिया हुआ है। इसका जो फ्रीजिंग पॉइंट दिया हुआ है वो दिया हुआ है 159 केल्विन इसका फ्रीजिंग पॉइंट यहाँ पर दिया हुआ है। तो ठीक है, इनके बॉइलिंग और फ्रीजिंग पॉइंट को भी आप, आप लोगों को ध्यान में रखना है। आगे देखिए, it is soluble in water and ionise. अब बच्चों क्या होता है कि ये वाटर के अंदर क्या होता है सोल्यूबल होता है और ये आयनिक फॉर्म में यहाँ पर क्या हो जाता है कन्वर्ट हो जाता है। जिस प्रकार से मैंने आप लोग बताया था कि HCl जो है यहाँ पर H प्लस और Cl माइनस के रूप में यहाँ पर टूटता है और आपको पता है कि ऑक्सीजन के ऊपर यहाँ पर लोन पेयर होता है तो ऑक्सीजन अपने इलेक्ट्रॉन किसको देता है, ऑक्सीजन जो अपने इलेक्ट्रॉन जो हो गए वो किसको देगा, यहाँ पर हाइड्रोजन को देता है। और हाइड्रोजन को देने के बाद में यहाँ पर ये इससे बॉन्ड का फॉर्मेशन करेगा और एच थ्री ओ प्लस का यहाँ पर फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन हो जाता है यहाँ पर एच थ्री ओ प्लस का फॉर्मेशन यहाँ पर बच्चों होता है। और ये जो एच थ्री ओ प्लस जो है, अ, ये एक्वस, एक्वस फॉर्म में मिलता है और यहाँ पे सी एल माइनस जो है क्लोरीन जो है वो सी एल माइनस के रूप में यहाँ से क्या हो जाती है बाहर निकल जाती है। नेक्स्ट रिएक्शन है इसकी, नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो है it is, uh, reacts with N, uh, N H three and gives white fume of N H four C L. ये क्या होती है बच्चों, अमोनियम अमोनियम क्लोराइड की क्या नाम से, क्या नाम से व्हाइट फ्यूम के अंदर ये कन्वर्ट हो जाता है। कब कन्वर्ट होता है कि जब इसकी रिएक्शन NH3 से करवाई जाती है। जब HCl की रिएक्शन NH3 से करवाई जाती है तो ये NH4Cl ammonium chloride की व्हाइट फ्यूम के अंदर क्या हो जाता है, कन्वर्ट होता है। तो देखिए NH3 जो है ये HCl के साथ में रिएक्शन करती है और HCl के साथ में जब रिएक्शन करेगी तो H प्लस और Cl माइनस में टूट करके नाइट्रोजन के ऊपर ये क्या करते हैं, बॉन्ड का फॉर्मेशन करेंगे और NH4Cl का फॉर्मेशन यहाँ पर होगा। किसका फॉर्मेशन होगा, NH4Cl का यहाँ पर फॉर्मेशन आपके हो जाता है। नेक्स्ट है इसकी प्रॉपर्टी है when three part of concentrate HCl, जब थ्री पार्ट मतलब थ्री पार्ट जो है HCl के हम ले लें और एक पार्ट हम HNO3 का ले लें, मतलब इनका जो रेशो होगा वो थ्री रेशो वन होता है। किसका, ये थ्री पार्ट तो किसका हो जाएगा HCl का और वन पार्ट किसका हो जाएगा HNO3 का। जब ये तीन थ्री रेशो वन पार्ट जब होगा तो क्या, क्या बनता है, इससे एक्वारेजिया बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है बच्चों, इससे एक्वारेजिया बनाया जाता है। और ये एक्वारेजिया जो होता है ये अपने जैसे सिल्वर जो होता है, गोल्ड जो होती है, ऐसी मेटल्स को ये डिसोल्व करने के काम में आता है और इनको साफ करने के काम में भी ये लिया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं हम इसके यूजेस की बात करते हैं कि जो ये अपने हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो है ये इसका यूज़ क्या-क्या है, ये कहाँ-कहाँ हमारे काम में आ सकता है। तो चलिए चलते हैं इसके यूज़ के बारे में। फर्स्ट यूज़ हम इसका पढ़ते हैं। देखिए, it is the manufacture in in the manufacture of chlorine and N H four C L and glucose. बच्चों ये जो है ये क्या नाम से क्लोरीन फॉर्मेशन करने में, क्लोरीन का फॉर्मेशन करने में, N H four C L का फॉर्मेशन करने में और एन एच और क्या नाम से ये ग्लूकोज का फॉर्मेशन करने में काम में आता है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं in medicine and laboratory reagent. ये मेडिसिन बनाने में और लेबोरेटरी रिएजेंट के रूप में भी ये काम में लिया जाता है, क्योंकि आप लोग जानते हो, क्योंकि आप लोग ट्वेल्थ क्लास में पढ़ रहे हैं और आप प्रैक्टिकल भी कर रहे होंगे या आप प्रैक्टिकल कर चुके होंगे या अब करने वाले होंगे, जो आप लोग वहाँ देखोगे कि HCl जो है एक रिएजेंट के रूप में भी वहाँ पर काम में लिया जाता है और ये जो है वो लेबोरेटरी रिएजेंट भी कहलाता है। नेक्स्ट चलते हैं सिंथेसाइज ऑफ मेनी केमिकल्स। अब ये जो है बहुत से केमिकल्स ऐसे होते हैं जिनको सिंथेसाइज करने में भी काम में लिया जाता है। नेक्स्ट है in the preparation of aqua regia. ये एक्वारेजिया जिसे हम क्या कहते हैं हिंदी में अम्लराज कहते हैं, और अम्लराज जो है ये किंग ऑफ एसिड इसको हम इंग्लिश में कहते हैं बच्चों, और ये एक्वारेजिया बनाने में काम में लिया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं हमारे पास में ग्रुप 18 के एलिमेंट्स अब आप लोगों के यहाँ पे आते हैं। बट बच्चों इससे पहले मैं कुछ आप लोगों को कुछ इसकी जो हमारे जो हेलोजन थे Group17 थे, इसके बारे में कुछ मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ। कुछ थोड़ी सी छोटी छोटी सी बातें यहाँ पर आप लोगों के कुछ छूट जाती है। तो देखिए सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ कि यहाँ पर जो आपके हेलोजन जो है वो ऑक्सो एसिड्स बनाते हैं। क्या बनाते हैं, या मैं कह दूँ ऑक्सो हेलाइड्स यहाँ पर बनाते हैं। क्या बनाते हैं बच्चों, ऑक्सो हेलाइड यहाँ पर वो बनाएंगे, जिन्हें हम क्या कहते हैं ओ एक्स O A C I D S, oxo acids of halogen, oxo acids of halogen हम उन्हें कहते हैं। तो ये क्या नाम से यहाँ पर थ्री टाइप के ऑक्सो एसिड्स ऑफ हेलोजन यहाँ पर बनाते हैं। क्या नाम से अब आप लोग यहाँ पर देख लीजिए कि जैसे फर्स्ट आप लोगों के एच ओ एफ, फर्स्ट यहाँ पर आप लोगों का दिया हुआ है एच ओ एफ, जिसे हम क्या कहते हैं, हाइपोफ्लुओरस एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों हम इसे, हाइपोफ्लोरस एसिड कहते हैं, क्योंकि इसमें फ्लोरीन आ गया ना, तो हम इसे क्या कहेंगे, फ्लोरस कहते हैं। ठीक है, H O C L, H O C L, इसे हम कहेंगे हाइपोक्लोरस एसिड। क्या कहेंगे बच्चों इसमें, हाइपोक्लोरस एसिड, क्योंकि क्लोरस किसके लिए आता है, क्लोरीन के लिए यहाँ पे, यहाँ पर आता है। इसी तरीके से एच ओ बी आर, जिसे हम क्या कहते हैं, हाइपोब्रोमस एसिड कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, हाइपोब्रोमस एसिड कहते हैं। इसी तरीके से एच ओ आई जो है, ये क्या नाम से यहाँ पे हाइपो आयोडस एसिड बनाता है। क्या बनाता है ये, हाइपो आयोडस एसिड यहाँ पर बनाता है। तो देखिए बच्चों, अब आगे जो है ये बात हो गई इनकी नॉर्मल सी बात थी। अब हम चलते हैं यहाँ पर आगे कि इंटर हेलोजन कंपाउंड्स किसमें चलते हैं बच्चों, हम यहाँ पर चलते हैं इंटर हेलोजन कंपाउंड्स में हम लोग चलते हैं। अब मैं आप लोगों को बता दूं कि इंटर हेलोजन कंपाउंड्स होते क्या हैं। तो देखिए बच्चों, यहाँ पर इंटर हेलोजन कंपाउंड्स जो होते हैं ये क्या होते हैं कि दो अलग-अलग तरीके के जो हेलोजन्स जो हैं ये क्या करते हैं, एक दूसरे के साथ में क्या करते हैं, रिएक्शंस करते हैं। और रिएक्शंस करने के बाद में ये एक क्या नाम से हेलोजन के ही कंपाउंड बनाते हैं, जो क्या नाम से यहाँ पर किस तरीके के बनाते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पर वो बनाते हैं एक्स, एक्स डैश टाइप के बनाते हैं, ठीक है, X, X dash two type के बनाते हैं, ठीक, X, X dash five type के बनाते हैं और X, X dash seven type के यहाँ पर ये इंटर हेलोजन कंपाउंड्स बनाते हैं, जिनके अंदर जो एक्स डैश होगा, कौन सा होगा, एक्स डैश जो होता है, ये इसका जो साइज जो होती है वो कैसी होती है, स्मॉल साइज होती है। कैसी होती है, स्मॉल साइज इनकी यहाँ पर होती है। जबकि जो एक्स जो होता है इसकी कैसी होती है, ये बड़े साइज के आप लोगों के हेलोजन कंपाउंड हेलोजन्स होते हैं। एक्स डैश तो क्या होंगे, छोटे, जबकि एक्स जो होते हैं ये बड़े यहाँ पर होते हैं, ठीक है। तो इस चीज़ का आप लोगों को ध्यान रखना है। अब देखिए, अब इनको बनाया कैसे जाता है। देखिए, जिस तरीके से मैं सी एल टू की रिएक्शन किससे करवा दूं, यहाँ पर एफ टू से करवा दूं। सी एल टू की रिएक्शन मैं एफ टू से करवाता हूं तो यहाँ पर 437 डिग्री सेवन केल्विन पर ये रिएक्शन आप लोगों की होती है तो इसमें टू सी एल एफ का फॉर्मेशन होता है। किसका फॉर्मेशन होता है? टू सी एल एफ का फॉर्मेशन यहाँ पर होता है। तो मैं कह देता हूँ कि सी एल तो यहाँ पर क्या होगा, साइज में बड़ा होता है और एफ क्या होता है, साइज में यहाँ पर छोटा होता है। तो मतलब ये एफ जो है ये डैश, मैंने कहा था एक्स एक्स डैश टाइप का ये बनता है। कौन सा बनेगा? एक्स एक्स डैश टाइप का ये आप लोगों के बनेगा। इसी तरीके से मैं एक और बता देता हूँ आप लोगों को, इसी प्रकार से सी एल टू जो है यदि मान लीजिए थ्री एफ टू के साथ में रिएक्शन करता है, किसके साथ में रिएक्शन करेगा, करता है, थ्री एफ टू के साथ में रिएक्शन करता है <coughs> तो two C L F three क्या बना देता है यहाँ पर, टू सी एल एफ थ्री यहाँ पर टाइप का यहाँ पर हेलोजन बनाता है। तो मैंने कहा था कि ये एक्स एक्स डैश थ्री टाइप का हेलोजन जो इंटर हेलोजन कंपाउंड जो हैं वो यहाँ पर बनाते हैं। तो इस चीज़ का आप लोगों को विशेष रूप से थोड़ा सा ध्यान रखना होता है। नेक्स्ट चलते हैं ग्रुप 18 एलिमेंट्स पर। ग्रुप 18 के जो एलिमेंट्स जो हैं हम इनके इन, अब इनकी बात करते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ग्रुप ग्रुप 18 के जो एलिमेंट्स जो हैं इसमें कौन-कौन से एलिमेंट्स यहाँ पर रखे हुए हैं। देखिए बच्चों, हीलियम जो है, हीलियम को हम बच्चों एच ई से डिनोट करते हैं। नियॉन जो है हम नियॉन को एन ई से डिनोट करते हैं। ऑर्गन जो है हम इसे ए आर से डिनोट करते हैं। क्रिप्टन जो है हम इसे यहाँ पर के आर से डिनोट करते हैं। जीनॉन जो है हम इसे एक्स ई से डिनोट करते हैं और रेडॉन जो है हम इसे आर एस से डिनोट करते हैं। और ये सभी जो हैं ग्रुप 18 के एलिमेंट्स के नाम से जाने जाते हैं। किसके नाम जाने जाते हैं बच्चों? ये ये सभी ग्रुप 18 के एलिमेंट्स के नाम से जाने जाते हैं। तो वापस से सुन लीजिएगा, ग्रुप 18 के जो एलिमेंट्स जो हैं वो है हेलोजन, सॉरी आपके helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. यहाँ पर ग्रुप 18 के एलिमेंट्स आप लोगों के दिए हुए हैं, ठीक है। तो इसकी ट्रिक जो है बच्चों याद करने की, वो आप लोग इसकी ट्रिक लिख सकते हैं कि है नहीं अगर कर जीरो रन पर। क्या है बच्चों इसकी ट्रिक जो है याद करने की, वो है है नहीं अगर कर जीरो रन पर। तो देखिएगा मैं एक एक पॉइंट को, है नहीं अगर कर जीरो रन पर। तो है से क्या आ गया आपके हीलियम, नहीं से क्या आ गया नियॉन, अगर से क्या आ गया आर्गन, कर से क्या आ गया क्रिप्टन, जीरो से क्या आ गया जीनॉन, और रन के रन से क्या आ गया रेडॉन। तो आप लोगों के ये याद करने की थोड़ी छोटी सी ट्रिक जो है वो इसकी हो जाएगी। इसे ग्रुप एलिमेंट्स को आप लोग अच्छी तरीके से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट चलते हैं, all these are gases and chemically unreactive. बच्चों ये सभी जो ग्रुप एलिमेंट्स, ग्रुप 18 के जो एलिमेंट्स जो हैं ये सभी क्या होते हैं, ये सभी गैसेस हैं, सभी गैस हैं और क्या नाम से ये केमिकली क्या होती है, अनरिएक्टिव होती है। ये रिएक्शंस नहीं करती है क्योंकि यहाँ पर इनके ऑक्टेट जो हैं वो पूरे फुलफिल ऑक्टेट इनके रहते हैं। आगे देखिए, this gases known as noble gases, और ये क्या कहलाती है बच्चों, इन्हें हम नोबल गैसेस के नाम से भी जानते हैं। किसके नाम से जानते हैं बच्चों इन्हें? इन्हें हम नोबल गैसेस के नाम से भी जानते हैं। आगे चलते हैं, इनकी प्रॉपर्टीज की बात करते हैं, जिसके अंदर हम इनके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की बात करेंगे, एटॉमिक मास की बात करेंगे और एटॉमिक नंबर की हम यहाँ पर बात इनकी करते हैं। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले देखते हैं एलिमेंट नेम जो है, हीलियम जो है, इसका एटॉमिक नंबर जो है वो टू होता है और एटॉमिक मास जो है वो कौन सा होता है, फोर <coughs> होता है। अगर यदि बच्चों आप लोगों ने इससे पहले वाला वीडियो जो है मेरा एटॉमिक मास वाला जो ट्रिक्स जो मैंने बताई है, अगर यदि आप लोगों ने उसे नहीं देखा है तो प्लीज़ आप लोग प्रीवियस वीडियो में जाकर के उसे देख सकते हैं। और यदि बच्चों आप लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे शेयर जरूर कीजिएगा। तो आगे चलते हैं, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगा बच्चों वो होगा वन एस टू। कितना होगा इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगा वो वन एस टू होगा। नेक्स्ट है नियॉन है, नियॉन का एटॉमिक नंबर जो होगा वो टेन होगा। इसका एटॉमिक मास जो होगा वो कितना होगा, ट्वेंटी पॉइंट एटीन। कितना होता है, ट्वेंटी पॉइंट एटीन। और इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, कॉन्फ़िगरेशन जो होगा वो होगा H E two S two two P six. कौन सा होगा, H E two S two two P six इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर हो जाएगा। नेक्स्ट आती है ऑर्गन, इसका एटॉमिक नंबर होता है एटीन, इसका एटॉमिक मास जो होता है thirty nine point ninety five. कितना होता है, <coughs> थर्टी नाइन पॉइंट नाइन्टी फाइव इसका एटॉमिक मास यहाँ पर होता है। नेक्स्ट है इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगा वो होगा N E three S two three P six. कितना होता है, N E three S two three P six इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट आता है क्रिप्टन। क्या आता है, क्रिप्टन जो आता है इसका एटॉमिक नंबर जो है वो थर्टी सिक्स होता है। एटॉमिक मास जो होता है वो eighty three point eighty, eighty three point eighty इसका एटॉमिक मास होता है। इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगा वो होगा N E three D ten four S two four P six. कौन सा होगा, <coughs> N E three D ten four S two four P six जो होगा वो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट है एक्स ई, जेनॉन जिसे हम कहते हैं, इसका एटॉमिक नंबर है फिफ्टी फोर, इसका एटॉमिक मास जो है वो one hundred thirty one point thirty, krypton four D ten five S two five P six. Next है रेडॉन, ठीक है, एटॉमिक नंबर है एटी सिक्स, इसका एटॉमिक मास जो होगा वो टू हंड्रेड ट्वेंटी टू यहाँ पर होता है। इसका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होगा वो है X E four F fourteen five D ten six S two six P six जो है यहाँ पर इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पर हो जाता है। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले हम आज बात कर लेते हैं इसके जो, जो कॉमन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है उसकी हम बात कर लेते हैं। इसका जो कॉमन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होता है वो होता है one S two, sorry N S two N P six. कैसा होता है, N S two N P six. अब N S two N P six का मतलब क्या होगा यहाँ पर बच्चों, मैंने आप लोगों को कहा है कि जैसे एन का मतलब क्या होता है one two three four five, तो वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पर इसका मतलब हो सकता है कि, कि वन एस टू हो या टू या थ्री पी सिक्स हो, तो ऐसा यहाँ पर हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर एन जो होगा वो टू, हीलियम के छोड़ करके टू से स्टार्ट होता है और जो पी जो है वो यहाँ पर <coughs> टू पी से ही स्टार्ट होता है। कहाँ से स्टार्ट होता है वो? टू पी से ही यहाँ पर स्टार्ट होता है। तो फिर कहूँ three S two three P, तो इस तरीके से क्या होगा बच्चों आगे, आगे चलता जाएगा। नेक्स्ट है <coughs> एटॉमिक रेडियाई। अब एटॉमिक रेडियाई की बात करते हैं कि atomic radii increases down the group with increasing atomic number. बच्चों देखिए किसी भी सीरीज में हम ऊपर से नीचे जाते हैं, किसी भी ग्रुप में हम ऊपर से जब नीचे जाते हैं तो यहाँ पर इनका एटॉमिक मास, एटॉमिक नंबर जो है वो इंक्रीज होते हैं। एटॉमिक नंबर इंक्रीज होने के साथ साथ में इनके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स भी इंक्रीज होते हैं और नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जब इंक्रीज होते हैं तो न्यूक्लियस जो इफेक्ट जो है वो क्या हो जाता है, कम होता जाता है और इलेक्ट्रॉन्स के बीच में क्या होता है, रिपल्सन बढ़ता जाता है, जिससे इनका एटॉमिक साइज जो है वो भी बढ़ती जाती है। और जब एटॉमिक साइज बढ़ती है तो इनकी क्या हो जाएगी, एटॉमिक रेडियाई भी बढ़ती जाएगी। क्या हो जाती है बच्चों यहाँ पर, इनकी एटॉमिक रेडियाई भी बढ़ती जाती है। नेक्स्ट चलते हैं आयनाइजेशन एंथैल्पी की बात करते हैं। तो due to stable electron electronic configuration these gases exhibit very high ionization enthalpy. बच्चों देखिए इनका क्या होता है, ऑक्टेट पूरा होता है और इन गैसेस का ऑक्टेट पूरा होने की वजह से क्या होता है कि ये गैसें जो हैं जल्दी से अपने इलेक्ट्रॉनों को डोनेट नहीं करती है और इनमें से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए बहुत ज़्यादा, अ, यहाँ पर एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है और बहुत ज़्यादा इनको एनर्जी यहाँ पर देनी पड़ेगी। It decreases down the group with increasing in atomic size. और ये जो है आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है सबसे पहले जो है एटम अपना उसकी ज़्यादा <coughs> और जैसे जैसे हम नीचे जाते जाएँगे वैसे वैसे जो होगी इसकी आयनाइजेशन एंथैल्पी जो है वो भी क्या होती जाती है, डिक्रीज होती जाती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी की। अब बच्चों देखिए कि जब ये क्या नाम से इसका ऑक्टेट पूरा जो होता है तो इसकी इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी कुछ भी नहीं होती, ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट ही नहीं करता है। नेक्स्ट चलते हैं फिजिकल प्रॉपर्टी की, इसकी बात कर लेते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी है all the noble gases are monoatomic. सभी जो नोबल गैसेस जो हैं ये क्या होते हैं, मोनोएटॉमिक होते हैं। These they are colourless, odourless and tasteless. सभी क्या होते हैं बच्चों, ये जो सभी गैसेज होती है कलरलेस होती है, ओडरलेस होती है और टेस्टलेस भी ये होती है, मतलब इनके अंदर कोई स्वाद भी नहीं होता है। सोल्यूबल इन वाटर, सभी जो ये नोबल गैसेज जो हैं वो क्या होती है, वाटर के अंदर सोल्यूबल होती है, मतलब वाटर के अंदर ये डिजोल्व हो सकती है। Low melting and boiling point, मतलब बहुत थोड़े से पॉइंट पर ये मेल्ट भी हो सकती है और ये बॉइल भी होने लगती है। <clears throat> आगे देखिए helium has the lowest boiling point. सब इनके अंदर सबसे कम जो बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो किसका होता है, हीलियम का होता है। और हीलियम का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो कितना होता है, 4.2 केल्विन होता है। इसी तरीके से नियॉन का <clears throat> जो होता है, <clears throat> नियॉन का जो होगा वो 27.1 होता है। ऑर्गन का जो होता है वो 87.2 होता है, ठीक है।
और क्रिप्टन का जो होता है वो 119.7 होता है और जीनोन का जो होता है वो 119.7 ही होता है, ठीक है। और रेडोन का जो होता है वो सबसे ज़्यादा 211 होता है। कितना होता है? 211 यहाँ पर <clears throat> होता है, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज के बारे में बात करते हैं कि इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज क्या होगी। The noble gases exhibit helium has have complete filled N S two N P six electronic configuration. बच्चों देखिए कि यहाँ पर क्या होगा, हीलियम को छोड़ करके, किसको छोड़ करके, यहाँ पर <clears throat> आपके हीलियम को छोड़ करके कौन सा होगा, हीलियम जो है इसको छोड़ करके सभी का जो ऑक्टेट जो है, सभी के ऑक्टेट जो है इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो होते हैं N S two N P six होता है। हीलियम में ऐसा नहीं होता है, हीलियम का जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है वो वन एस टू होता है बस। कितना होता है बच्चों, वन एस टू ओनली इसके अंदर होता है। पी जो ऑर्बिटल जो है वो इसमें एब्सेंट होते हैं। नेक्स्ट होती है they have high ionization enthalpy and more positive electron gain enthalpy. बच्चों ये क्या होती है कि हाईएस्ट इनकी आयनाइजेशन एंथैल्पी होती है और पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन गेन एंथैल्पी इनकी पाई जाती है। थैंक यू बच्चों।